पेंशन भोगियों को अब हर साल सरकारी दफ्तर में अपने जीवित होने का प्रमाण देने की जरूरत नहीं है। सरकार ने आधार पर आधारित डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जीवन प्रमाण की सुविधा शुरू की है, जिसके जरिए पेंशन भोगी अपने घर बैठे ही ये प्रमाण दे सकेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को पेंशन भोगियों के लिए डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट Jeevan Pramaan लॉन्च किया। इस फैसले से एक करोड़ से भी ज्यादा पेंशन भोगियों को फायदा पहुंचेगा। प्रस्तावित डिजिटल प्रमाण पत्र से पेंशन भोगियों के लिए वह अनिवार्यता खत्म हो जाएगी जिसके तहत उन्हें हर साल नवंबर में खुद जाकर लाइफ सर्टिफिकेट पेश करना पड़ता है। दरअसल इस सर्टिफिकेट को देने के बाद ही उनके खाते में पेंशन आती है। आईटी विभाग ने इसके लिए एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन विकसित किया है, जिसके तहत एक बायोमेट्रिक रीडिंग डिवाइस लगाई जाएगी और फिर इसकी मदद से पेंशन भोगी के आधार नंबर और बायोमेट्रिक ब्यौरे को उनके मोबाइल या कंप्यूटर पर दर्ज किया जा सकेगा। पेंशन भोगियों से जुड़ी अहम जानकारी को एक केंद्रीय डेटाबेस पर अपलोड किया जाएगा। इसमें तारीख, समय और बायोमेट्रिक सूचनाएं शामिल होंगी। पेंशन भोगी आसानी से अपने पर्सनल कंप्यूटर या स्मार्टफोन पर इस जानकारी को हासिल कर सकेंगे। आंकड़ों के मुताबिक मौजूदा समय में 50 लाख लोग केंद्र सरकार से पेंशन लेते हैं, जबकि इतनी ही संख्या में लोग राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की सरकार से पेंशन लेते हैं। जाहिर है इस प्रणाली के आने से इन लोगों को फायदा होगा। इसके अलावा राष्ट्रीय ई गवर्नेंस योजना के तहत संचालित किए जा रहे सेवा केंद्रों पर भी ये सुविधा सुलभ कराई जाएगी, ताकि दूर दराज के क्षेत्रों में रहने वाले पेंशन भोगी भी इसका लाभ उठा सकें। Business desk, DD news.